विश्वास, एक छोटा शब्द, उसे पढ़ने में एक सेकंड लगता है, सोचो तो मिनट लग जाता है, समझो तो दिन लगता है, पर साबित करने में कई बार ज़िंदगी लग जाती है। और जब विश्वास पक्का हो जाए तो विश्वासघात कभी मत करना, वरना कभी वापस विश्वास नहीं हो पाएगा। और यही आपने समझ लिया तो वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए दिसंबर महीने में ये चंद शब्द आपके लिए सफलता के गुरु मंत्र बन जाएँगे। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh shrimali और आप देख रहे हैं वृश्चिक राशि दिसंबर राशिफल। आज के राशिफल में हम सबसे पहले बात करेंगे ग्रहों के परिवर्तन की, उसके बाद कौन सी डेट पर आपको अलर्ट रहना चाहिए, कौन सी शुभ डेट है, उसके बाद हम बात करेंगे बिज़नेस एंड वेल्थ की, जॉब और प्रोफेशन की, family life, love life, relationship की, स्टूडेंट और लर्नर्स की, सेहत और ट्रैवल प्लान की, और बाद में अंत में सभी वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए मेरे पास होगा विशेष उपाय जो यादगार और शानदार दिसंबर को बना सकते हैं। सबसे पहले ग्रहों के परिवर्तन की। चार दिसंबर से मंगल चले जाएँगे वृश्चिक राशि में, आठ दिसंबर को शुक्र मकर राशि में, दस दिसंबर बुध धनु राशि में, सोलह दिसंबर सूर्य धनु राशि में, उनतीस दिसंबर बुध मकर में और तीस दिसंबर को शुक्र धनु राशि में चले जाएँगे। इन सब प्लेनेट के परिवर्तन से हमने आपके लिए राशिफल तैयार किया है। सबसे पहले बात करते हैं उन अलर्ट रहने वाले डेट्स पे। प्रिय साथियों, महीने में दो चार दिन कुछ ऐसे होते हैं जो हमारे लिए एक निराशावादी होते हैं। काम में मन नहीं लगता है, डिस्टर्ब और डिले होते हैं, तकलीफ़ आ जाती है, परेशानी हो जाती है। ये तब होता है जब चंद्रमा मन और मस्तिष्क के कारक ग्रह होकर वृश्चिक राशि से चौथे, आठवें, बारहवें चले जाते हैं। इसी कड़ी में एक, दो, उनतीस और तीस दिसंबर को बारहवें, नौ, दस, ग्यारह दिसंबर को चौथे, उन्नीस, बीस, इक्कीस दिसंबर को आठवें रहेंगे। आप इन डेट्स में थोड़ा अलर्ट रहिएगा। अब बात करते हैं शुभ तारीखों की। शुभ योगों से बन रही है ये एक, दो, तीन, चार और इकतीस दिसंबर को द्वादश भाव और आपकी राशि में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग रहेगा। नौ, दस, ग्यारह दिसंबर को फोर्थ हाउस में जो कि सुख का घर है, वहाँ गुरु चंद्रमा का महान गज केसरी योग बनेगा। सोलह से लेकर उनतीस दिसंबर तक सेकंड हाउस जो कि धन का है, वहाँ सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा। मेरे प्रिय साथियों, इसके साथ साथ देवी देवता भी आपको आशीर्वाद देंगे। आठ दिसंबर श्री राम जानकी विवाह उत्सव, नौ दिसंबर चंपा षष्ठी, चौदह दिसंबर मोक्षदा एकादशी और सोलह दिसंबर को मलबास प्रारंभ हो जाएँगे। शुरुआत करते हैं बिज़नेस एंड वेल्थ से।
आपको नई वेल्थ अपॉर्चुनिटीज़ प्राप्त होगी, नई ज़मीन, नई गाड़ी, नए लोगों का साथ मिलेगा। महीने की पाँच, छह, उनतीस और तीस दिसंबर को चंद्रमा का जब बिज़नेस हाउस से षडाष्टक दोष रहे, तब आप फैसले सोच समझ के डबल चेक करके लें, बड़े फैसले उस दिन मत लीजिए। चार तारीख को या चार तारीख से मंगल आपकी राशि से या राशि में स्वग्रही होकर रोचक योग बना रहे हैं, जिससे आप अपने बिज़नेस में कॉस्ट कटिंग करिए, अनर्गल खर्चे और एक्सपेंडिचर से निजात पाइए, वरना आपके पास पैसा कभी टिकेगा नहीं। केतु की सातवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से आपकी फाइनेंशियल कंडीशन में सुधार के लिए बिज़नेस में कुछ चेंजेस करके आपके जीवन में बिज़नेस में बड़ा परिवर्तन आपको सफलता की तरफ़ लेके जाएगा। आपके बिज़नेस में कंपटीशन बहुत हो रहा है और आप अपनी क्वालिटी को पहचानिए। रिसर्च बेस्ड काम करिए, दूसरों पर ध्यान ज़्यादा मत दीजिए। स्मॉल बिज़नेस होल्डर या जो लोग अपना खुद का कोई काम शुरू करने की सोच रहे हैं, स्टार्टअप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, घर से ही काम करना चाहते हैं, कुछ महिलाएँ हैं जिनको बहुत कुछ आता है लेकिन घर में सपोर्ट नहीं मिल पाता, घर से ही कुछ कर सकते हैं। तो सात, आठ, छब्बीस और सत्ताईस तारीख को जब चंद्रमा बिज़नेस हाउस से नवम पंचम राजयोग बनाए, तब उम्मीद से बेहतर आपको परिणाम मिलेंगे। खुद पर विश्वास रखिए, आपका काम सफल होगा। बात करते हैं जॉब और प्रोफेशन की। देवताओं के गुरु बृहस्पति के सातवीं दृष्टि, कर्म स्थान पर होने, अनएम्प्लॉयड पर्सन को जॉब मिलना, गवर्नमेंट जॉब की चाहत रखने वाले लोगों को गवर्नमेंट जॉब के चांसेस बढ़ना और आपको जॉब के साथ कुछ अलग इनकम जनरेट करनी है तो उसके बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। पाँच और छह तारीख को चंद्रमा का कर्म स्थान से नवम पंचम राजयोग बन रहा है, जिससे आपके बॉस आपसे इंप्रेस रहेंगे और आपको समय समय पर अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ देते रहेंगे। अच्छी तरह से आपको अपनी परफॉर्मेंस निभानी है। कर्म स्थान में या दशम भाव के लॉर्ड सूर्य 16 से लेकर 29 तारीख तक सेकंड हाउस में बुध आदित्य योग बनाएँगे, आपके पास नए आइडियाज़ आएँगे, जॉब में ट्रांसफ़र, जॉब में परिवर्तन, जॉब ही चेंज कर लेना, ये सब कुछ काम अब आपको हो सकता है। आप अपने गृह क्षेत्र में आ सकते हैं, पति पत्नी अलग अलग जॉब कर रहे हैं तो साथ में मिल सकते हैं, अनुकूलता रहेगी, इसलिए बॉस से बात की जा सकती है। चौदह पंद्रह दिसंबर को चंद्रमा का कर्म स्थान से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे आपके मैनेजमेंट स्किल और अपनी skill quality ability views ideas, team leader बनना, टीम को एकजुट रखना आपकी वाहवाही करवाएगा। आप अपने स्किल पर विश्वास रखिए और कुछ नई चीज़ें पढ़ने, सीखने, वेबिनार, सेमिनार के हिस्सा बनेंगे। बॉस के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के लिए ट्रैवल करेंगे, तब जाकर आप अपडेट भी हो पाएँगे और अपग्रेड भी कर पाएँगे। करियर ग्रोथ इसी से आपको मिलेगी, इसलिए पूरे जोश और जुनून के साथ जुड़ जाएगी। अब बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की।
परिवार में हँसी और खुशी का माहौल रहेगा। आप महीने की सात, आठ, छब्बीस और सत्ताईस तारीख को चंद्रमा का पति पत्नी के घर से जब नवम पंचम राजयोग बने, तब फैमिली गेट टुगेदर, आने वाले दिनों में घूमना फिरना, वैसे भी सर्दी की छुट्टियाँ हो जाएगी, क्रिसमस हॉलीडेज होंगे, न्यू ईयर हॉलीडेज होंगे, लेकिन बच्चों के एग्ज़ाम भी होंगे, तो बहुत सोच समझ के आपको प्लान करना चाहिए, लेकिन योग पूरे बन रहे हैं। चार तारीख से मंगल आपकी राशि में स्वग्रही होकर रोचक योग बना रहे हैं, जिससे आप अपने परिवार के साथ इन्वॉल्व रहेंगे, शुभ और मांगलिक कार्य करेंगे, प्रोफेशनली भी ग्रोथ अच्छी कर पाएँगे और परिवार के साथ अच्छा समय स्पेंड करने का जो मौका आपके पास कम ही मिलता है वो मिल रहा है। पॉजिटिव एनवायरमेंट अब आपको बनाना पड़ेगा। केतु की सातवीं दृष्टि पति पत्नी घर पर होने से लव पार्टनर लाइफ पार्टनर बीच में शक पैदा होना, ऐसा लगेगा कि घुटन फील हो रही है, किसी और की एंट्री हो सकती है, तो बहुत समझदारी से आगे बढ़ना पड़ेगा। अकेलापन भी फील करवाएगा, लेकिन जो वाकई में अकेले ही है उनको अच्छा साथी कंपेनियन मिल सकता है। पाँच, छह, उनतीस और तीस तारीख को चंद्रमा का सप्तम भाव से षडाष्टक दोष रहेगा, जिससे आपके पार्टनर के साथ आपकी बॉन्डिंग मज़बूत होगी। मनी मैटर पर झगड़े फसाद न करें। आप किसी को पसंद करते हैं, लव पार्टनर को आप लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हैं, किसी से प्यार, इश्क और मोहब्बत से जुड़े हुए दिल के हाल या दिल की बात बयां करना चाहते हैं, तो यह महीना लकी साबित होगा। ट्रैवल करने के भी काफ़ी मौके मिलेंगे। बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर्स की। शनि की तीसरी दृष्टि पंचम भाव पर होने से कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम हो या जनरल एग्ज़ाम की तैयारी करे स्टूडेंट के लिए समय अनुकूल है। बस इंतज़ार है रिज़ल्ट आने का। तीन, चार, बाईस और तेईस तारीख को चंद्रमा का पंचम भाव से यानी पढ़ाई के घर से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे हायर एजुकेशन हो, जनरल एग्ज़ाम हो, वाइवा इंटरव्यू हो सकता है। गवर्नमेंट रिलेटेड या उसकी तैयारी करे स्टूडेंट को सेमेस्टर एग्ज़ाम ऑनलाइन देने हो, ऑफलाइन देने हो, आप ये समझ लीजिए कि आपके पास समय अच्छा है। जितने ज़्यादा मेहनत करोगे अच्छे अंक प्राप्त कर लेंगे। उसके बाद गॉसिपिंग होती रहेगी। केतु की पांचवी दृष्टि पंचम भाव पर होने से architecture, foreign language, IT professionals और जो लोग किसी प्रकार के करियर अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश में हैं उन्हें ज़रूर मिलेगी। आप अपने अच्छे आप अपने अच्छे आईक्यू और ईक्यू लेवल को बढ़ाते हुए उसकी बदौलत नए इनिशिएटिव ले पाएँगे। आप नेशनल लेवल पर प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं। तो कुल मिलाकर एंथुजियास्टिक ये महीना रहने वाला है हमारे सभी स्टूडेंट के लिए। बात करते हैं हेल्थ और ट्रैवल प्लान की। इस महीने चार बार आपको पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में ट्रैवल करने के मौके मिलेंगे। आप इस महीने मेरे प्रिय साथियों हेल्दी और वेल्दी फील करेंगे, जिससे बॉडी में, बॉडी, माइंड, सोल, पर्सनैलिटी में एक नया उत्साह आएगा। आप लंबे समय से किसी बीमारी के इलाज के लिए ऑपरेशन, सर्जरी, अच्छे डॉक्टर की तलाश में हैं तो आपका ट्रैवल भी होगा और इलाज भी हो जाएगा। और इसके लिए पांच, छह, चौबीस और पच्चीस तारीख जब चंद्रमा का छठे भाव से नवम पंचम राजयोग रहे, तब आपको ये काम करना चाहिए। गुरु की पांचवी दृष्टि अष्टम भाव पर होने से आपको हर काम को रिसर्च करके करना चाहिए, तो आपके रिजल्ट अच्छे रहेंगे। मेरे प्रिय साथियों, चोट दुर्घटना मंगलवार और शनिवार को हो सकती है। रैश ड्राइविंग से आपको बचना चाहिए। अब मैं सभी वृश्चिक राशि वाले लोगों को विशेष राजयोग के उपाय बता रहा हूं, जिससे इस माह को यादगार और शानदार बनाया जा सके। चार दिसंबर देव पितृ कार्य शनिश्चरी अमावस्या पर लाल कपड़े धारण करें। गेहूं और गुड़ का दान किसी ब्राह्मण देवता को करें। निर्धन बच्चों को दूध का दान करें। पीपल का वृक्ष लगाएं। बच्चों को मिठाई जरूर खिलाएं। चौदह दिसंबर मोक्षदा एकादशी पर हर प्रकार से अपनी सुरक्षा के लिए भगवान दामोदर को लाल चंदन चढ़ाएं और भगवान विष्णु के वामन और नारायण स्वरूप का स्मरण करें। सोलह दिसंबर मलमास प्रारंभ हो जाएंगे। अपने लव पार्टनर, लाइफ पार्टनर के साथ रिलेशनशिप को मजबूत बनाए रखने के लिए मलमास में पड़ने वाले दोनों एकादशी पर सवा किलो चावल पीले कपड़े में बांधकर विष्णु मंदिर में दान कर दें। तीस दिसंबर सफला एकादशी पर अपने परिवार के सदस्यों की समृद्धि के लिए दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान नारायण को अर्पित करें। जल अर्पित करते समय शंख में कुछ जल बचा कर रख लें और उसे प्रसाद स्वरूप स्वयं ग्रहण कर लें। आपके परिवार की सुख, शांति और समृद्धि जरूर बढ़ेगी। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो आप मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।